नमास्ते दोस्तों आज मैं कुछ अलग बनाने जा रही हूं यह देखिए जो लोग गोभी फुल गोभी पत्ता गोभी जो इता खड़ाब हो जाता है यह डंठल लोग फ्ञेंक देता है गोभी का बंधा गोवी का तो आज मैं इसी का सब्जी बनाने जा रहे हूं मुचरचरि यह देखिए इस त 또 agency रखें सब को इसी कमें यह देखिए , यह मोटा वाला जो जर में रहता है इसको काट के हटा देना है और इसको इस तरह से काट के और यहां जो बीच में रेश अरता है इसको निकालना है और इतना छोटा कारना है कि एक बार में आदमे मौ में रखके चबा ले तो इसको इस तरह से पतला पतला काट लेना है देखें और इसमें बैगन रखेंगे मुली गाजर सब काटके रखके और इसको उबाल के अतब बनाएंगे मचली का मसाला जिस तरह से मचली बनता है उस तरह से इसका बनाएंगे यह गोवी पत्ता का डंठल है और बंधा गोवी का इसको काट के छील के रख दिए एक साइज में सोजन के जैसे सोजना का बनता है उस तरह का आकार में काट लेनेगे इसको चबा के खाना होता है और उसमें डालने के लिए यह बैगन, मूली और गाजर और एक बड़ा साइज का टमाटर काट लिए हैं इसमें डालके बनाने के लिए और इसको अब उबालेंगे यह देखिए इस सब जो मुटा मुटा था गोभी का अरबंधा का सब को निकाल के छिल के काट लिए हैं और उसमें डूबालने के लिए डाले हैं और इसका क्या है यह अभी सुखा है, शुख गया है तो यह ताजा होने से इस पत्ता हो सिर्फ निकाल के इसको बनिया से धो के आर उसके बाद मिर्चा दिजिए काला जीरा दीजिए और ऑल आदी डल और इसको टेल के च्वाओ के आएं अर उसके बाद तो और इसका चाट्नी खाइए और खाक देखिए रहे सब्सक्राइब करना हो जाएगा उबल जाएगा उसके बाद इसको निकाल दें बैगन तो ऐसे भूजने में गल जाएगा इसको थोड़ा उबाल देते हैं हल्का वि इसमे तेल डालंने तेल डालंके वइल हो गया अब इसको तेल बखाई करेंगे और दैगन को भी फ्राई करेंगे यह सब फ्राय करके इसके बाद मचाशा अख करेंगे तो एक सब चल्डाम को इसको डालेंगे दानाम कहती है, प्राइक कना पॉरिए, प्राइक करने हैं, तक करें भी जाएं बतल खार उसे बावन फिर दाहर जोने हैं, इसके नाम चट्री, इसके नीज़ करका बनाते हैं, यह इधर का दी है बंगाल का और इसे लोग चर्चरी नाम से बोलते हैं चर्चरी बूला जाता है इसके मसाला सब मचली जेका मचला पड़ता है इसमें सर्सों लस्तायां दनियां मेचा इसे डाल के यह बनता है बनने के बाद यह बहुत ही पेश्टी बनता है इसका स्वाथ बहुत अच्छा होता है इसमें सूप अदाने के बहुत है बहुत है बएर्ण बेलाट खुरा पमीन बहुत है वैर वर दो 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 दोेने कि आपक बादाने के इसमेडम में दोने बहुत है यह देखे हैं बुना रहा है और यह दाटा जो है यह दाटा जितना रखी है वो भी का डंधा उसकी उतना ही गाजर, मूली और दैगन डाली और अपनी की साव से अपना पसंद से जो भी सबी इसमे डाल से डालके, बना के देख लेखा, और पमेंत का से इस अपनी की और कमेंट यह हमको लिखके बताएगा इसमें डंधर में नमक जल्दी नहीं जातेगा, इसलिए हल्का से नमक डाल दे रहे हैं, अंदर इसमें नमक जाएगा, तब कज़ी में तो ठीक है, लेकिन डाटा में इसलिए थोड़ा से नमक डाल देएगी, अब भूना गिया है, अभी कुनिकाल के बाहर कर लेते हैं, यह देखें, पच फोरन है, पच फोरन का फोरन पढ़ेगा, और इसमें सर्सो का ही मसाला पढ़ेगा, सर्सो मसाला देने से इसका स्वाद टेस्ट अलग से आएगा, अच्छा लगेगा, हो गया, मैं फोरन जल लिया है, देखें इसमें, सर्सो, लैसोन, धनिया, पच्छा मिर्चा, इसके रख्षोर कर लेते, इंडाल दिए, इसमें बलाएगा, जादा मसाला से सब्जी बेखा हो जाएगा, हेगा, पच्छा मिर्च, लाल मिर्च, शास्मीरी मिर्च, कि मसाला भूल जवजिरा नी तोड़ा बूल जाएगा नामक गाल देरेगा मसला का रण होगे, तो इसमें सब्जी डालेंगे, मचका, तो सेंट हा रहा है, सुगन, यह टमाटर बड़ा, बड़ा साइज का टमाटर था, कापके रखे, तो डाल दे रहें, इसको सुखा सुखा ही बनता है, पानी नहीं डलाएगा, पानी डालने से ठीक में लगेगा, वेदम सब्जी रिशा हो जाएगा, मसाला होनाएगे, बाल दे रहें, बच्छे तरगां की तमाग खेल के आएगा, बच्छे तरगां की तमाग खेल के आएगा, बच्छे रिशा रिशा हो जाएगा, अब च्छोडी तयार हो जाएगा, अब बुना गया, च्छोडी तयार हो गया, इसमें थोरा सा कसूरी मेठी राल देते हैं, पर देखेने मसाला ज्यादा है और बना के खाया के आप लोग देखिए, बहुत पसंद आएगा, इसका स्वाद बहुत अच्छा लगएगा, मेरा च्छोडी बन के तयार हो गया है, हम जो अपना रेसेपी बनाए है च्छोडी तो जो सबजी को लोग फेक देते हैं उसका अज सबजी बनाए च्छोडी और आप लोग बनाएए, खाईए, मैं जैसे दिखाई हूँ, बताई हूँ, उस तरह बना के देखिए और खा के देखिए, बहुत पसंद आएगा सभी को और प्ली मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजीएगा, लाइक कर दिजीएगा, सेर कर दिजीएगा,